अस्सलाम वालेकुम and welcome to Joker Gaming. क्या हाल चाल मेरे भाइयों का, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक हो गए, फर्स्ट क्लास हो गए। तो आज हम कुछ न्यू अपडेट शेयर करने वाले हैं PUBG NEW STATE को लेके, और उसकी जो नई अपडेट है I hope कि आप लोगों के लिए काफ़ी वर्क करेंगी और काफ़ी वर्थ रखेंगी। तो आ, स्टार्ट लेते हैं PUBG NEW STATE की न्यू अपडेट्स के बारे में। तो पहली चीज़ जो PUBG NEW STATE को लेके सामने आई है वो ये है कि यार मतलब PUBG जो है वो क्राफ्टन कंपनी की तरफ से PUBG studio के साथ मिलके बनाई जा रही है, ना कि टेंसेंट के साथ। टेंसेंट के साथ इस बार कोई लिंक नहीं रहेगा और जो है PUBG studio वाले इस GAME को जो है बनाएंगे, जिन्होंने PUBG PC बनाई है। अगर किसी ने PUBG PC Steam के ग्राफिक्स देखे हैं तो इसके ग्राफिक्स जो है उतने ही रियलिस्टिक और उतने ही डायनामिक बनाने की कोशिश की जाएगी जितने के PUBG PC के बनाने की कोशिश की गई थी, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों के जो इस बार के ग्राफिक्स आउटपुट आएगी वो काफ़ी अच्छी रहेगी। सेकंड थिंग जो काफ़ी लोगों का काफ़ी लोगों का सवाल रहेगा कि यार मतलब ये कौन सी डिवाइस के ऊपर चलेगी या इसके क्या रिक्वायरमेंट्स रहेंगे। तो पहली चीज़ जो इस GAME को लेकर सामने आई है वो ये रहेगी कि आपके मोबाइल में 2.5 GB of RAM होनी चाहिए, मार्शमेलो 6.0 एंड्रॉयड जो है उसके ऊपर ये GAME चलेगी। अगर आपकी डिवाइस इससे कम अपडेटेड प्रोसेसर पे है तो उसके ऊपर ये डिवाइस नहीं चलेगी, मतलब सॉरी ये GAME नहीं चलेगी, ठीक है। तो ये चीज़ एक सामने आई है, ये चीज़ें जो है सारी आपको मैं ऑन स्क्रीन दिखा रहा हूँ साथ साथ। तो उसके बाद जो एक नई चीज़ है वो ये है कि यार मतलब क्राफ्टन कंपनी बना तो रही है इसको, टेंसेंट के साथ उन्होंने लिंक भी ख़त्म कर दिया है, फिर भी ये GAME जो है INDIA के अंदर लॉन्च नहीं हो रही। ये एक बहुत बड़ा सवाल है और इस सवाल को लेके काफ़ी इंडियन यूट्यूबर्स भी मे भी इसके ऊपर वीडियो बनाएंगे कि इस बार टेंसेंट के साथ कोई लिंक नहीं है PUBG का, तो फिर भी ये INDIA में क्यों नहीं रिलीज़ हो रही, ठीक है। तो उसके बाद ये GAME INDIA, China and Vietnam के अंदर, इन तीनों कंट्रीज़ के अंदर रिलीज़ नहीं हो रही। चाइना के साथ इसलिए रिलीज़ नहीं हो पा रही क्योंकि चाइना के अंदर काफ़ी स्ट्रिक्ट रूल रख दिए गए हैं PUBG games को लेके, या कोई भी पीसी गेम्स है या कोई भी और काफ़ी सारी ऐसी गेम्स है उनकी कंपनी के साथ तो अब जो चाइना है उसने उन्हें इलीगल करार दे दिया या जिस तरह भी कह लो, ठीक है। तो चाइना के अंदर काफ़ी सारी गेम्स जो है नहीं चल रही इस टाइम। जो PUBG PC है वो भी चाइना के अंदर इलीगल तरीके से लोग खेल रहे हैं, लीगल तरीके से चाइना के अंदर स्टीम जो है फिलहाल बैन है, ठीक है। तो एक तो चीज़ ये हो गई। उसके बाद मैं आपको इसकी कुछ स्कोप्स की आपको ऑन स्क्रीन इमेजेस दिखा रहा हूँ। इसका स्कोप कुछ इस टाइप को देखने को मिलेगा हमें। काफ़ी सारे लोग कह रहे थे कि शायद कॉल ऑफ ड्यूटी की तरह कर दिया, लेकिन नहीं। फ्यूचर गेम्स अगर आप लोगों ने खेली हो, जैसे एपेक्स लीजेंड है और काफ़ी सारी ऐसी गेम्स हैं जो आप लोगों ने खेल रखी हो, तो उनके अंदर कुछ स्कोप की शेप इस तरह की होती है। तो ऑन फ्यूचर ये GAME डेवलप की गई है जैसे 2051 के अंदर, तो इसकी स्कोप कुछ इस तरह की लुक देंगी जिस तरह की मैं आपको ऑन स्क्रीन दिखा रहा हूँ। उसके बाद आपको एक चीज़ देखने को मिलेगी कि यार आ, मतलब इसकी जो वेस्ट आ, वेस्ट वगैरह है, जो आप प्लेयर के ऊपर वेस्ट देख रहे हो, उसको काफ़ी ज़्यादा डिटेल किया गया है, काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से दिखा रहे हैं। इन आ, जो एनिमेशन है या जो भी इनकी रिकॉर्डिंग निकल के हमारे पास ट्रेलर निकल के सामने आया है, उसमें काफ़ी ख़तरनाक किस्म की एनिमेशन देखने को मिली है हमें ऑन वेस्ट, ठीक है, और काफ़ी डिटेल किस्म की। उसके बाद एक और चीज़ जो मैं वीडियो आपको भी प्ले करके दिखाने वाला हूँ कि डोर जो है वो ब्रेकेबल रहेंगे, क्योंकि ऐसा देखने को मिला है इन ट्रेलर कि जब वो गाड़ी के अंदर से फायर करता है, और मैं आपको एक वीडियो दिखा रहा हूँ साथ साथ, तो जो है ना दरवाज़ा टूट जाता है गाड़ी का। तो शायद अब जो गाड़ी के दरवाजे होंगे वो ओपन भी होंगे, मतलब बाहर की तरफ खुलेंगे भी, और उसके बाद जो सेकंड थिंग है कि शायद वो ब्रेकेबल भी रहेंगी। अब ये सिर्फ एक अंदाज़ा है, अब game के आने के बाद काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो तब्दील हो जाती हैं, तो जब game सामने आएगी तो उसके बाद जो है ना हमारे पास एक लुक जो आएगी वो उसकी फाइनल लुक रहेगी, लेकिन ये फिलहाल अंदाज़ा रहेगा। उसके बाद जो शीशे तोड़ने का हमारे पास एक अपडेट आ रहा था कि जो घर के अंदर विंडोज़ लगा दी जाएंगी, विंडोज़ के अंदर शीशे वगैरह हुआ करेंगे, तो ब्रेकेबल ग्लासेस होंगे, जो चाइनीज़ वर्जन में काफ़ी टाइम से चल रहे हैं। जो चाइना वर्जन की pubg है जिसका नाम है game of piece, उसमें काफ़ी टाइम से चल के आ रहा है कि शीशे जो हैं वो टूटते हैं। तो लेकिन जो ये अपडेट आई है हमारे पास pubg new state की, इसके अंदर आप देखें तो जब वो फायर कर रहे हैं वीडियो के अंदर तो जो ग्लासेस हैं वो टूट रहे हैं। तो ये एक नई अपडेट रहेगी शायद कि अब जो game निकल के आएगी हमारे पास सामने उसमें शीशे वगैरह टूटेंगे ड्यूरिंग फायरिंग, ठीक है। तो एक चीज़ तो ये हो गई। उसके बाद जब आप इस game को register करते हो, मैंने कल आपको एक बताया था, तो आपको एक फ्री car स्किन मिलने वाली है। तो फ्री car स्किन जो है वो मैं आपको नहीं दिखा सका था, लेकिन अभी मेरे पास उसकी कुछ इमेजेस हैं मेरे पास, तो मैं आपको क्लैरिफाई कर देता हूँ कि इस तरह की कुछ car स्किन जो है ऑन रिवार्ड दिखा रहे हैं वो, लेकिन उसकी जो शेप है वो किसके साथ मैच करती है मैं ये भी आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखें, इसकी जो मैच मजदा है उसके साथ कुछ शेप रिलेट करती है उनकी स्पोर्ट car की तरह। तो हो सकता है कि जो हमारे पास pubg की नई अपडेट आए या जो भी अभी pubg जैसी लॉन्च होगी उसकी जो स्किन रहेगी वो शायद मजदा car के साथ रिलेट करेगी। इसकी जो गाड़ियां हैं वो भी काफ़ी प्यारी थी कल के ट्रेलर के अंदर, वो भी आप लोगों ने देख ली होंगी। उसके बाद आ, इसकी एक जो आ, और अपडेट है आ, वो ये रहेगी कि ये game कब लॉन्च हो रही है या कब iOS devices पे आ रही है, ठीक है, और कब जो है ये पीसी वर्जन में हमें देखने को मिलेगी या कब इसको हम पीसी के लिए register कर सकेंगे। तो अभी तक तो ये game जो है सिर्फ एंड्रॉयड डिवाइसेस के लिए आई है और एंड्रॉयड प्ले स्टोर के ऊपर अवेलेबल है, ठीक है। तो इसकी जो रजिस्ट्रेशन साइट है, रजिस्ट्रेशन साइट जो है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है, और ऑन स्क्रीन आपको दिख जाएगी। तो एक तो ये देख लीजिए, यहाँ पे आप जाके इसको फ़ौरन register कर लें। Register करने के बाद ही आपको फ्री स्किन मिलेगी, ठीक है। तो फिलहाल के लिए ये iOS devices पे लॉन्च नहीं हुई, लेकिन कुछ ही टाइम के अंदर वो बोल रहे हैं कि हम iOS devices के लिए इसको निकाल देंगे, ठीक है। और पीसी वर्जन का देखते हैं कि अब क्या निकलता है। हो सकता है कि वो कह रहे हैं कि इसको हम स्टीम के ऊपर जो है रिलेट करें, कि हो सकता है ये स्टीम वर्जन में आ जाए, या हो सकता है कि इसका एक अलग से एमुलेटर हमें देखने को मिले। तो मैं तो कहूँगा कि यार इसका एक न्यू इंजन जिसको कहते हैं डॉट ई एक्स फाइल, जैसे आपके पास काफ़ी सारी आपकी पीसी गेम्स होती हैं जो ई एक्स फाइल से चलती हैं, तो उनमें आपको लैग और स्टटर जो है ना वो देखने को नहीं मिलता। उसका रीज़न ये होता है कि कोई स्पेसिफिक एप्लीकेशन बना दी जाती है पीसी के अंदर, तो उससे ना लैग काफ़ी रिड्यूस हो जाता है। तो मैं तो कहूँगा कि अगर इस तरह का कोई ई एक्स फाइल टाइप चीज़ आ जाए हमारे पास, तो उससे आप लोगों के जो मसले हैं, जो एमुलेटर पे गेम ज़्यादातर ट्राई करते हैं PUBG को, तो उनकी वो चीज़ें जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगी, ठीक है। एमुलेटर पे जब असेस नहीं होगी, एमुलेटर से हम एक मोबाइल गेम खेलते हैं तो जाहिर सी बात है हमें लैग देखने को मिलता है, लेकिन जब आप डायरेक्ट ई एक्स फाइल जो है ना उसको ऑपरेट करते हो तो उससे लैग काफ़ी रिड्यूस हो जाता है या पीसी गेम्स के अंदर लैग देखने को नहीं मिलता। तो I will say कि अगर आ, इस तरह की कोई चीज़ सामने आती है तो वही काफ़ी अच्छी रहेगी। उसके बाद जो एक नई अपडेट थी, मैं आपको दिखाना भूल गया था कि हमारे पास एक शील्ड आ जाएगी, जो शील्ड दिखाई गई है इन ट्रेलर, वो भी आपको दिखा रहा हूँ ऑन स्क्रीन, आप देख लीजिए कि इस टाइप की कुछ शील्ड्स होंगी जो हमारी गेम के अंदर यूज़ होंगी और फ्यूचर टाइप में इस इस तरह की चीज़ें हमें देखने को मिलेंगी। उसके बाद जो इसका एफपीपी लुक है वो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ ऑन स्क्रीन, आप ये इमेज देख लीजिए। तो ये इमेज देखें, इसके बाद आपको पता चल जाएगा कि एफपीपी लुक हमें किस तरह का देखने वाला है और उसके अंदर की कैसे के ग्राफिक्स हैं, जो गेम के ग्राफिक्स हैं वो काफ़ी यूनिक दिख रहे हैं, लेकिन अब गेम आने के बाद वही चीज़ है कि पता चलेगा। उसके बाद कुछ टीपीपी मोड के ग्राफ मेरे पास पड़े हैं स्क्रीनशॉट्स, तो वो भी आप देख लीजिए, ठीक है। तो कुछ इस टाइप के हमें टीपीपी मोड इसका देखने को मिलने वाला है। तो I hope कि जितनी भी आज की इन्फॉर्मेशन मैंने इस गेम को लेके आप लोगों से शेयर की है, आप लोगों को काफ़ी पसंद आई होगी। मेक श्योर कि आप मेरे चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब। तो इंशाल्लाह मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिएगा, तब तक खुदा निगहबान, खुदा हाफिज़।